तो काई स्वागत है आपका हमारे जावास्कृट पोर्टफोलियो कोर्स की ठाइड वीडियो में आज इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं कैलकुलेटर, अब आप सोच रहेंगे कि यह तो काफी बेसिक प्रोजेक्ट है से हम पॉर्टफोलियो में डालके क्या करेंगे तो हां है पर अगर हम इसमें थोड़ी सी एडवांस स्टैलिंग कर लें तो इसे भी हम अपने पॉर्टफोलियो में एड़ कर सकते हैं तो चलिए बिना किसी दे पॉर्ट वर्ट में खोल लेते हैं पिर उसके बाद हम यह तीन फाइल्स बनाईगे जो कि होगे हमारी एस्टेमेल css और जावास्क्रिप फाइल उसके बाद हम यह एस्टेमेल फाइल में बौरर परेट डालके पॉर्ण करेंगे यहां पर टायटल दे देंगे क्यल्कुले उसके बार हम css link कर लेंगे और उसके बार हम जावास्क्रिप बी लिंग कर लेते हैं अब यहां सेफ करके मैं open with life server लेता हूं तो यह देंगे title आगया है calculator अब यहां calculator बनाना start करते हैं div डालेंगे जिसे हम class देंगे calculator calculator होने चाहिए और उसके पार हम अंदर input डालेंगे इसे टैब देंगे text नेम देंगे text और ID देंगे display क्योंकि हमारी display होगी जिस पर सारी calculation शो होगी अब यहां में div बनाएंगे उसे class देंगे button container इसके अंदर हमारे जित्ते भी calculator के बटन ऐसा होंगी तो पहले तो मैं बटन बनाता हूं उसे operator class दूंगा और प्लस का होगा यह तो प्लस माइनस multiply or divide यह चारो हमारे operators क्यलाते हैं तो इन चारों के buttons को हम class देंगे operators मैं यह चारों बना लेता हूं प्लस माइनस multiply or divide बन चुके मेरे अब यहां पर हम बटन मनाएंगे पहले तो 1 से लेकर 9 तक यानि कि में 9 बटन मनाने हैं और उन्हें हम कोई भी class ने देंगे उन्हें ऐसी हम simply बना रहेंगे इसके बाद हम एक बटन मनाएंगे जिसे हम class देंगे decimal यह हमारा decimal का button होगा तो यहां हम पॉइंट कर देते हैं यहां पर क्योंकि decimal तो वही होता ना point तो इसके बाद अब हम जीरो का भी बेटन मना लिए जीरो में भी देंगे जो मतलब हमारे नंबर्स है नॉर्मल उनमें कोई class नहीं देनी हमें उसके बाद हमें बटन बनाएंगे जोगी हमारा clear बटन होगा ऐसे class देंगे clear और इसके अंडर सी लिग देते हैं capital C फिर हम एक बटन बनाएंगे जोगी हमारे equal to का होगा तो इसे class देंगे equal sign और इसके बार हम इसमें operator class भी दे देंगे क्योंकि एक operator भी है और यहां पर कड़ देते हैं हम equal to तो देगे हमारे buttons आ गए है और हमारी डिस्प्ले भी आ गई है जिसमें हम भी calculation शो होगी अब यह जित्ते भी बटन है और डिस्प्ले है हमारी इंपुट वाली उसे हम पूरा style करेंगे तो चलते हैं CSS में और बोडी टेंगला आके मैं सबसे पहले हमें से मेडल में लाना है तो उसके लिए मैं इसके डिस्प्ले कर दूंगा और फ्लैक्स एलाइन अने टम और जेस्टिफाय कांटेंट दोनों सेंटर कर देंगे तो यह होरिजोंटली तो सेंटर में आ गया है पर वर्टिकली नहीं आया तो वह इसलिए क्यों कि जो हाइट है वह काफी कम है तो हम इसकी मिनमम हाइट कर देते हैं हन्राइड वी एच यानि की हन्राइड विएपोर्ट तो में सिफ करूं तो यह देखिए मिडल में आगया है होरिजोंटली वी और वर्टिकली वी अभी जो हमारे बटन से एकदम लाइन से जा रहे हैं इन्हें हम सही करेंगे तो बटन कंटेनर को हमें स्टाइल करना होगा इसमें डिस्प्ले कर देंगे ग्रेट ग्रेट टेम्प्लेट कॉलम कर देंगे हम रपीट 4,1fr क्योंकि हमें फोर बटन की रोज चाहिए उसके बाद हम ग्रेट कर देंगे 10 पिक्सल और कर देंगे पैडिंग भी 10 पिक्सल तो यह हमारा अब तक लेट काफ की अच्छा बन गया है वह से कलर बलड देंगे तो हमारा वो जो कैलकुलेटर अटेव है उसको हमें स्टैल करेंगे हम कर देंगे इसकी मिनमम विद कर देते हैं 400 पिक्सल ताकि थोड़ा बड़ा हो जाए और इसका बैग्राउंड हम अभी कि ऐसा ही कोई रेड्नम चूज करके लगा देते हैं तो यह ठीक लग रहा है थोड़ा पिंग टैप का और फिर हम इसके बाद बॉर्डर रेडियस देंगे 12 पिक्सल जिससे थोड़े राउंड कॉर्ना सो जाए इसके और बॉक्स शेडो हम देंगे 0 5 पिक्सल यह 0 है हमारा वह होरिजॉंटल ऑफसेट है मतलब होरिजॉंटली कितने थोड़ी सी बाहरा है वह शेडो उसकी और शेडो वर्टिकल हमें 5 पिक्सल चाहिए और 30 पिक्सल यह बलर होनी चाहिए शेडो और मायस 5 पिक्सल इसका साइज होना चाहिए और इसको कलर हम देंगे 0 0 0 and 0.6 अगर इसको कलर दे दिता हूं यह जो ऊपर हमना ऐसी रेंडम ली चूस किया था कलर देते हैं 199,199,199 तो यह रही है यह सही हो गया काफी हमारा अच्छा लग रहा है अब हम इसको सेपरेटली बटन को स्टैल करेंगे और इंपट को भी तो सबसे पहले इंपट को स्टैल कर लेत इसको थोड़ा कम कर देते हैं 98 परसेंट कर देते हैं अब हम इसका फॉर्ट साइज बढ़ाएंगे 45 पिक्सल पर यह दरी कि मैं लिखके भी दिखा देता हूं अब इसका कलर हम कर देते हैं वाहिट और अबब्रेगर्ण कर देंगे उस से पहले हम इसका बार्टर नं कर देते हैं फिर हम इसका बैगरांड करेंगे ब्लैग उपर अम वेफ थोरी पड़ा देते हैं 99% कर देते हैं और बॉर्डर रेडियेस कर देते हैं हम इसकी 10 पिक्सल किधर से 10 पिक्सल राइट वाले उपर वाले कॉर्णर से और 00 दोनों नीचे कॉर्णर से तो यह देखिए उपर से दोनों साइट से राउंड हो गया और नीचे बिल्कुल जैसे होता है रेक्टेंगल वैसे ही शार्प है अब ऐसा पैडिंग देते हैं 5 पिक्ल तो अब हमारे काफी अच्छे लग रहे हैं अब हम सेपरेटली मतलब जो हमारे इंडिविज्वी बिल्टा है उने स्टैल करेंगे पूरे केल्कुल्टोन्यकों नहीं करेंगे तो यह लिखेंगे बटन विट हम डालेंगे कर्ली ब्रैक और font weight कर देते हैं 100, border none, cursor pointer कर देते हैं और border radius कर देते हैं इनकी 5 pixels, इसके बार हम इसा background देंगे, white तो है, white smoke दे देते हैं तो यहां तक हमारी main styling पूरी हो गई है, अब हम यहां पर कुछ extra styling देनी को चुछ करते हैं, जैसे हम operators में हमारी background color कर देते हैं, इसका grey सबसे अलग और color दिख कर देते हैं, ivory और इसका थोड़ा font size भी बढ़ा के 30 pixels कर देंगे, तो मैं सेफ करके लिखाता हूं, तो यह रही है, थोड़ा यह क्या हुगा है क्यों नहीं, तो सिर्फ equal to में आया है, अच्छा यहां पर हमने class में गड़बड होई है, class यहां पर मैं SP operators कर दूँगा, और यहां पर भी S कर देता हूं, तो यह रही है, समय हो गई है, और operators हमारे numbers, बागी numbers से तोड़े अलग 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 हैं अब मैं जो है, यहां पर जो मेरा equal to वाला sign है, उसका मैं background color चेंज करूँगा, और पहले मैं उसे यहां पर इसे side में करूँगा, तो grid column 4 कर देता हूं, जिससे 4th column में आ गया, और फिर मैं इसकी grid row, इसकी मैं चाहता हूं कि यह second number से start हो, और 4 column cover कर रहें, तो मैं करूँगा 2 slash span 4, तो यह देखे, यह second column से start हुआ, और इसने 4 columns cover किये है, अब मैं इसका background color भी change करके green tap का कुछ कर देता हूं, तो यहां 15, 26, और यहां में करूँगा, यहां 226 कर देते हैं, और इधर मैं कर देता हूं 60, तो यह देखे, यहां पर green हो गया, अब मैं यहां पर जो मेरा clear बटन है, उसका भी background color change करके red कर देता हूं, तो यह भी थोड़ा अलग देख रहा है, और इसका color white कर देते हैं, तब और बढ़िया देखेगा, यहां अब यह काफी अच्छा देख़गा है, मैं बटन की थोड़ी सी यहां पर padding बढ़ा देता हूं, padding 10 pixel कर देते हैं तो अब इसके और visibility एच्छी हो गई और पहले से और बेटर देख रहा है, अब हम ऐसा करते हैं, इसमें कुछ और होगा रैड करते हैं, और active जो हमारी CSS होती है, वो एड करते हैं, जिससे की और बेटर देखने लगेगा, तो सबसे पहले हम बटन में करते हैं, बटन होवर, और इसक करके आपको देखाता हूं, तो यह वाइट वाला पे ता पता नी चला है, ग्रीन और रैड पर चला है, तो अभी हम इसमें कुछ और करने को चुछ करेंगे, अभी मैं ऐसा करता हूं, यहां से बटन हटा दूगा, और यहां ऑपरेटर कर दूगा, ताकि यह सिर्फ ऑपरे इसकी 90% हो जाए, तो इसकी काम हो रही है, तो काफी अच्छी पता चले है, अब यहां पर मैं लगाँगा, एक्टिव अपने बटन पर, तो जिससे कि जब भी कोई बटन क्लिक करें, तो उसका जो भी है, साइज चेंज हो जाए, तो बटन एक्टिव ट्रांसफॉर्म स्के तो आपको यह साइस चेंज हो यह पता नहीं क्यों हमारी CSS वर्क नहीं कर रही है, अच्छा है, यहां पर सिर्फ बटन होगा यह हमने क्लास तो डिया, अब देखें, आप कर रही है, और यह देखिए, जब भी मैं यहां किसी भी बटन पर क्लिक कर रहा हूं, तो उसका साइ से बनानी कोशिश करते हैं, तो अगर मैं आपको दिखा हूं, तो यह देखिए, अभी हमारा calculator इत्ता responsive नहीं है, अगर हम किसी फोन में यह website खुलेंगे, तो वो साइट से थोड़ा कट रहा है, calculator, तो उसके लिए हम यह मीडिया को यह लगाएंगे, और उसके बार यहां लि करेंगे, यहां पर हमें विद की स्पेल इंग लगाएंगे, और उसके बाद हम यहां मैं विद कर देता हूं 95 परसेंट और सेफ करके दिखा हूं आपको तो देखिए, यह पहले से ज्यादा responsive हो गया है, और अगर आप इसकी विद और कम करेंगे ना तो यह और ज्यादा मत अब मैं और कम कर दूँगा, इसकी 80 परसेंट कर दूँगा, तो यह और ज्यादा बेटल लगने लगेगा, तो यह परसेंट करने से यह हो रहा है, जब भी 600 पिक्सल से कम हो रही है विद हमारी स्क्रीन की, तो चो कैलकुलेटर है ना, तो इस समय वो टोटल विज से सिर्फ के ऑध इस हमारी में चैसाज़ कर लोगा जिसके थूप मैं अडिम शिलेक मैं कर लोगा उस इंपुट कर लूगा, उस इन्पुट टैक को जिसको मैं आएसाइन mit3 ता, फिर उसके बार हम यह वयाविग बनाएंगे button जिसके through मैं query selector all से सारे button select कर लोगा और उसके बाद यहां एक variable बनाएंगे screen value और screen value basically हमारी जो calculator screen है उसकी value है तो starting में तो वो खाली होगा तो यहां पर हम यह बस code लगा के ऐसे space दे रहते हैं इसके बाद हम for loop का यूज़ करके लगेंगे यहां पर item of button तो basically यह button हमने जितने भी element select करें उसके through इस variable कर थूँ उन सब के item होगे और फिर इसके item पर हम add event listener लगाएंगे और लिख देंगे click और यहां पर हम e arrow function का यूज़ करके लिखेंगे button text equal to e.target.inner text तो button text जो भी हमारा suppose हमने button क्लिक किया 7 तो 7 का inner text होगा वो आ जाएगा यहां पर हमें return हो जाएगा और उसके जो मतलब variable होगा उसका button text होगा उसके के बाद हम यहां पर लिखेंगे display.value equal to button text तो basically जब भी हम कोई button क्लिक करेंगे तो उसका जो inner text होगा वो हमारी जो input tag है वहां पर show हो लगेगा तो देखें जब भी मैं कोई button क्लिक कर रहा हूं वो button हमारे calculator की screen पर show हो रहा है तो यह देखें कि simply बस हम यहां लिख देंगे plus तो यह plus equal to हो गया अब यहां पर अगर मैं बटन क्लिक करता हूं तो देखें बटन प्लस होते जा रहे है जैसे इकवल टू बैन डिस्प्ली डॉट वैल्यो एकवल टू एवलुट फंक्शन और अंदर डाल देते हैं screen value तो बेसिकली यह जो एवलुट फंक्शन है यह इसके अंदर जो भी हम अगर 2 प्लस 3 डालते है तो वह रिटन कर देता है 5 तो हम जो भी डालेंगे उसे एवलुट क के यहां से यहां लिख दूँगा screen value plus equal to button text और इसके नीचे display.value equal to screen value तो अगर मैं save करूँ और आपको दिखा हूँ तो यह अभी वर्क नहीं कर रहा है तो कोई error है तो हाँ screen value is notified तो यहां spelling में गलती हो गई है तो यहां मैंने spelling सही कर दी है अब हम कोई sum करके देखते हैं तो यहां पर रुखिए तो देखिए यहां पर हमारा sum बिल्कुल सही हो रहा है लेकिन यहां पर एक गड़वड हो रही है जब भी हम कोई और number प्लस करना चाहते हैं तो हमारे जो पुराने नम्बर देवों स्क्रीन वेल्यू एक्वल टू डिस्प्ले डॉट वेल्यू तो देखिए हमारी यहां पर प्रॉब्लम फिक्स हो चुकी है अगर मैं यहां 1 प्लस 1 करके तका हूं टू रहा है और मैं कुछ भी करता जाओंगा तो जैसे हमारा नॉर्मल क्लियर करता है सब कुछ होता लेकिन यहां पर जब मैंने मुल्टिप्लाइब क्लिक किया तो यहां एक्स आ गया तो और यहां पर मैं क्लियर करूँ अगर इसे क्लियर करना चाहूं तो सी प्रिंट होता जा रहा है तो हमें इसके लिए भी कुछ करना पड़ेगा तो हम वापस जावास्क्रिप पे चलते और स्क्रीन वैल्यू भी हम यहां पर एंप्टी कर देते हैं कि अगर करके आपको देखाता हूं तो यह देखिए यह हमारा क्लियर वटन परफेक्ली वर्क कर रहा है अब बस हमें यह मल्टिप्लाई वाली प्रॉब्लम को और फिक्स करना है तो उसके लिए हम जावस्क्रि अगर अगर मैं यह सेफ करके आपको देखां तो यह देखिए हमारे जावस्क्रिप्लाई वाला फंक्शन भी वर्क कर रहा है सारे फंक्शन वर्क करी रहते पहले ही और मंटिप्लाई वाला भी करने लगा क्लियर बटन भी पर्फेक्ली वर्क कर रहा है और यह रेस्पॉंसिफ भी है तो हमारा यह प्रोजेक्ट पूरी तरह कंप्लीट हो चुका है तो आप इसे आप अपने पॉट्फोलियो में एड क्यों गयोग्र्ट राइन अश्थ, आप चुक कर देन तो हमारा को चाहन दूसरो के नच भी है और है क्योड़ियों से पूरी यह रेस्टरी वर्क कर रौटन वर्क कर रहा हां ज़ीदों प्रूट वर्क कर देद।